जीवन के लिए लक्ष्य होना ज़रूरी है, इससे हमें अपनी ज़िंदगी का मतलब समझ में आता है। जीवन से बड़ा कोई विद्यालय नहीं है, कठिनाइयों से बढ़कर कोई परीक्षा नहीं और समय से बड़ा कोई शिक्षक नहीं। यानी time will teach us everything. समय हमें हर एक चीज़ सिखाता है। स्वागत करती हूँ CCA ACADEMY के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। This is your mentor Ekta and I welcome you all on YouTube platform of CCA ACADEMY. ये हमारी Current Affairs की वीडियो है, सितंबर मंथ के Current Affairs हम कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, recently the World Health Organization has declared which country as the first country in the world to be leprosy free. हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस देश को कुष्ठ रोग मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश घोषित किया है? तो ये है Jordan. Where has the three day fifth Nadi Utsav started on September 19? 19 सितंबर को कहाँ तीन दिनों का नाड़ी उत्सव जो है शुरुआत हुई थी? तो ये हुई थी न्यू दिल्ली में। Where was the meeting of the Joint Parliamentary Committee on the Waqf Amendment Bill 2024 held from 18 to 20 September? वक्फ संशोधन विधेयक तो 2024 पर संयुक्त संसदीय समिति की बैठक 18 से 20 सितंबर तक कहाँ आयोजित की गई? तो ये भी न्यू दिल्ली में ही हुई थी। Fourth question, according to RBI, how many times increase has been seen in the volume of UPI in the last 4 years? RBI के अनुसार पिछले 4 वर्षों में यूपीआई की मात्रा में कितने गुना वृद्धि देखी गई है? तो ये 10 गुना वृद्धि देखी गई है पिछले 4 सालों में। Fifth question, recently which company has been awarded the Rajbhasha Kirti Puraskar for its excellence performance in the field of official language? हाल ही में किस कंपनी को राजभाषा के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन हेतु राजभाषा कीर्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया भेल को, B H E L. A option बिल्कुल सही है। Sixth question, according to Time Travels, who tops the world's top 10 most photogenic destination in Asia? Times Travel के अनुसार एशिया में दुनिया के शीर्ष 10 सर्वाधिक फोटोजेनिक स्थलों में कौन शीर्ष पर है? तो ये है Angkor Wat, Cambodia. D option बिल्कुल सही है। Seventh question, where has Siddheshwari temple been inaugurated recently? हाल ही में कहाँ सिद्धेश्वरी मंदिर का उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया है जी त्रिपुरा में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
Eighth question, recently in which state has the first container school in a remote forest area been opened? हाल ही में किस राज्य में सुदूर वन क्षेत्र का पहला कंटेनर स्कूल खोला गया है? तो ये खोला गया जी तेलंगाना में। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Ninth question, recently Jafar Hassan has been appointed as the prime minister of which country? हाल ही में जफर हसन किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त हुए हैं? तो ये जॉर्डन के, जहां कुष्ठ रोग मुक्त पहला देश बन गया है जो कि विश्व का, वहां के रीसेंट प्राइम मिनिस्टर कौन है? Jafar Hassan. Tenth question, who has been appointed as the country manager of India by the e-commerce giant Amazon? E-commerce की दिग्गज कंपनी अमेजॉन ने किसको भारत का कंट्री मैनेजर नियुक्त किया है? तो इनका नाम है Sameer Kumar. Eleventh question, recently who has been appointed as the brand ambassador of Ministry of Ports, Shipping and Waterways? हाल ही में किसे बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये हैं जी मनु भाकर। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twelfth question, the main centre of the recently started White Revolution 2.0 programme is. हाल ही में शुरू हुए श्वेत क्रांति दो पॉइंट टू पॉइंट ओ कार्यक्रम का प्रमुख केंद्र क्या है? तो ये बिल्कुल सारे के सारे पॉइंट प्रमुख केंद्र हैं। D of all of above सही है। कौन कौन से हैं? Empowering women farmers, increasing local milk production, promoting dairy export, ये तीनों ही मकसद हैं व्हाइट रेवोल्यूशन 2.0 के। Thirteen question, the GDP of which of the following state has exceeded that of Punjab? निम्नलिखित में से किस राज्य का जीडीपी पंजाब से अधिक हो गया है? तो दिए गए राज्यों चार में से हरियाणा का जीडीपी पंजाब से ज्यादा हो गया है। Fourteenth question, recently Prime Minister Narendra Modi has approved the Pradhan Mantri Tribal Unnat Gram Abhiyan with an outlay of how many crore rupees? हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कितने करोड़ रुपए परिव्यय के साथ प्रधानमंत्री जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान की को मंजूरी दी है? तो ये लगभग 79,156 करोड़ का ये प्रोग्राम रहेगा प्रधानमंत्री ट्राइबल उन्नत ग्राम अभियान। 15 question, recently which country has planned to kill 200 elephant to provide food to drought affected communities? हाल ही में किस देश ने सूखे से प्रभावित समुदायों की को भोजन की उपलब्धता कराने के लिए 200 हाथियों को मारने की योजना बनाई है? तो ये है Zimbabwe.
Sixteen question, after launching the human mission named Gaganyaan by when is ISRO planning to set up its own space station? Gaganyaan नाम से ह्यूमन मिशन लॉन्च करने के बाद इसरो कब तक अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करने की योजना बना रहा है? तो वर्ष 2035 तक, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Seventeenth question, which country has recently announced the launch of carbon credit trading market? हाल ही में किस देश ने कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग मार्केट शुरू करने की घोषणा की है? तो ये इंडिया के द्वारा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 18th question, recently which agency has described India as a terrorist terrorist threat from Al-Qaeda and I C I S I S? हाल ही में किस एजेंसी ने भारत को अलकायदा और आईएसआईएस से आतंकी खतरा बताया है? तो एफएटीएफ ने, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 19th question, where has India's third indigenous pressurised heavy water reactor been commissioned recently? हाल ही में भारत का तीसरा स्वदेशी प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो ये राजस्थान में, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twentieth question, who has recently launched White Revolution 2.0? हाल ही में किसके द्वारा श्वेत क्रांति 2.0 का शुभारंभ किया गया है? तो ये होम मिनिस्टर श्री अमित शाह जी के द्वारा। Twenty first question, what percentage of the potash requirement does India fulfil through imports? Bharat अपनी पोटाश की आवश्यकता कितना प्रतिशत हिस्सा आयात के माध्यम से पूरा करता है? तो 100% पोटाश जो है आयात किया जाता है, इंपोर्ट किया जाता है बाहरी देशों से। Twenty second question, recently India has sent a notice to Pakistan for review of which treaty? हाल ही में किस संधि की समीक्षा के लिए भारत ने पाकिस्तान को नोटिस भेजा है? तो ये भेजा गया है इंडस वाटर ट्रीटी यानी सिंधु जल समझौता जो कि 1960 में हुआ था, उसको जो है रिव्यू करने के लिए पाकिस्तान को नोटिस भेजा गया है भारत के द्वारा। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty third question, when among the following in International Peace Day celebrated? निम्नलिखित में से कब अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है? तो 21 सितंबर को, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Recently, new MSME policy 2024 has been launched by Chief Minister of which state? हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा नई एमएसएमई नीति 2024 शुरू की गई है? तो ये तेलंगाना के द्वारा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty fifth question, recently which state has secured the first position in the state food security index SFSI 2024? हाल ही में किस राज्य ने राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक एसएफएसआई 2024 में पहला स्थान हासिल किया है? तो ये हासिल किया गया है केरला के द्वारा। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty six question, when the first edition of Indian art festival be organised? हाल भारतीय कला महोत्सव के पहले संस्करण का आयोजन कब किया गया? तो ये 29 सितंबर को, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Where is the third edition of World Food India 2024 held? विश्व खाद्य भारत 2024 का तीसरा संस्करण कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है जी न्यू दिल्ली में, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Twenty eighth question, the total financial expenditure of Pradhan Mantri Annadata Aay Sanrakshan Abhiyan PM Asha during the fifteenth Finance Commission cycle will be how many crore rupees till 2025-26? प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान अभियान पीएम आशा पंद्रहवें वित्त आयोग के चक्कर के दौरान 2025-26 तक कुल वित्तीय व्यय कितने करोड़ रुपए होगा? तो ये होगा लगभग पैंतीस हजार करोड़ रुपए। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उनतीसवां question, recently in which state megalithic era urns have been discovered as a result of rain water harvesting project? हाल ही में किस राज्य में वर्षा जल संचयन परियोजना के परिणाम स्वरूप महापाषाणकालीन कलशों की खोज हुई है? तो ये दी खोज हुई है केरला में, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। Thirtieth question, where has Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw recently inaugurated the India Nepal Maitri Yatra tourism rail? हाल ही में केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहां से भारत नेपाल मैत्री यात्रा पर्यटक रेल का उद्घाटन किया है? तो ये किया गया जी न्यू दिल्ली से, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर हम 30 क्वेश्चन Current Affairs के कर चुके हैं। I hope आपको ये वीडियो सीरीज अच्छी लग रही होगी। कोई भी डाउट रहेगा किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग तो आपने कमेंट सेक्शन में पूछ लेना है। बाकी अगर आपको कोई भी बैचेस के रिगार्डिंग पूछना हो, जैसे कि HP TET, TGT, right, TET के जो एग्ज़ाम डेट है, एग्ज़ाम का फॉर्म है वो फिल फिल हो रहा है तो आप वो फिल कर लीजिए। और आपको अगर टेट के बैचेस ज्वाइन करने हो तो आप जो है एकेडमी के नंबर से कांटेक्ट ज़रूर कर सकते हो। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thank you so much for watching this video.